हेलो बच्चों, नमस्कार। मेरा नाम मोहम्मद बासित अली है और मैं नारायणा संस्था में हिंदी अध्यापक हूँ। आज मैं नवी कक्षा द्वितीय भाषा हिंदी प्रकृति की सीख नामक जो कविता है, वो कविता के माध्यम से जो आपको प्रश्न दिए गए हैं, इस कविता को आप ठीक तरह से सुने होंगे, आप आनंद लिए होंगे। तो इस जो जो कविता है, ये कविता के माध्यम से जो प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों का मैं उत्तर आपको विश्लेषणात्मक समझाने का प्रयास करूंगा। पहले प्रश्न पढ़ूंगा, उसके पश्चात उसके विकल्प बताऊंगा, आंसर उसका उत्तर बताने का कोशिश करूंगा बेटे। पहला देखिए, पहला प्रश्न है, गोताखोर नदी की गहराई में चला गया। ये वाक्य है, इसमें गहराई के नीचे रेखांकित किया गया है। तो ये गहराई में प्रत्यय क्या है? प्रत्यय का अर्थ होता है एक मूल शब्द को आखिरी में, अंत में आड़ होने वाला कोई अक्षर या शब्द को क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। अब यहां पर आप देखिए, इसके विकल्प हैं ई, रई, आई, हराई, यानी गह प्लस आई, ये क्या है? गहराई। ओके बेटे, इसका विकल्प है सी। उसके पश्चात दूसरा प्रश्न है, तो शिवजी के शशि पर गंगा है, शिवजी के शीश पर गंगा है। यहां पर शीश के नीचे अंडरलाइन किया गया है, रेखांकित किया गया है। ये क्या है? तो तत्सम शब्द है। इसका तद्भव रूप क्या है? इसका तद्भव रूप क्या होता है? अब यहां पर आप देखिए, ऑप्शन ए विकल्प ये सिर, माथा, सींग, सिरा, यानी ये तद्भव तत्सम का मतलब है उसमें कुछ संस्कृत शब्द मिलना या सा, क्षा, त्रा ऐसे शब्द कहीं मिले जैसा महसूस होना। अब यहाँ पर सिर में सा महसूस हो रहा है, इसीलिए इसका विकल्प है ए सिर। उसके पश्चात तीसरा प्रश्न है, पर्वत ऊंचे बनने का संदेश देता है। रेखा के शब्द क्या है? पर्वत के नीचे यहां पर रेखांकित किया गया है, इसका पर्याय पर्वत को और क्या क्या कहते हैं? तो यहां पर विकल्प है अनल, अनिल, पहाड़, समीर, यानी पहाड़, इसका विकल्प है सी पहाड़। उसके पश्चात चौथा प्रश्न है, भाववाचक संज्ञा शब्द पहचानिए। भाववाचक मतलब संज्ञा के पांच भेद हैं, है ना बेटे? पांच भेदों में एक है भाववाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जातिवाचक संज्ञा है, भाववाचक संज्ञा है, समूहवाचक संज्ञा है और द्रव्यवाचक संज्ञा है। तो यहाँ पर ये जो यहाँ पर जो दिए गए दिए गए शब्द हैं, इसमें भाववाचक संज्ञा क्या है? तो अब यहाँ पर विकल्प है ऊंचे, गहराई, तरल, मृदुल। कभी भी गहराई, सरलता ऐसे शब्द जब आते हैं तो भाववाचक संज्ञा में लिए जाते हैं। सो इसका आंसर होता है, उत्तर होता है विकल्प बी गहराई। उसके पश्चात पांचवा प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी। यहां पर अशुद्ध शब्द दिए गए हैं, इन अशुद्ध में एक शुद्ध है, वो क्या है आप पहचानिए।
विकल्प ए, मृदुल मृदुल मृदुल, मृदुल, यानी इसका सही विकल्प है मृदुल। मृदुल का मतलब है कोमल। ओके बेटे, उसके पश्चात छठा प्रश्न है, पृथ्वी कहती धैर्य न छोड़ो, कितनी हो सिर पर भार। पर यहां पर पर के नीचे रेखांकित किया गया है, पर के भिन्नार्थ क्या है? तो पर के यहां पर भिन्नार्थ भिन्नार्थ में अलग अलग मीनिंग निकलते हैं। वृक्ष पर पक्षी बैठी हुई हैं, पक्षी के पर अच्छे हैं, तो यहाँ पर वहां भी पर है, यहाँ भी पर है, पर पर में अंतर है यहाँ पर। तो इसमें अब देखिए यहाँ पर इसका उत्तर होता है ऊपर पंख, यानी वृक्ष पर पक्षी बैठी हुई है, ऊपर बैठी हुई है, उसके पर सुंदर है, पंख सुंदर है। ओके बेटे, इस तरह से। उसके पश्चात है सातवां प्रश्न, सागर लहराता है, भूतकाल में लिखिए। ये सागर लहराता है क्या है? ये वर्तमान काल है। भूतकाल में क्या होता है? था आना चाहिए, सागर लहराता था। अगर इसमें भविष्य में लिखते हैं तो सागर लहराता होगा। ओके बेटे, उसके पश्चात आठवां प्रश्न है, स्त्रीलिंग शब्द पहचानिए। यहां पर स्त्रीलिंग शब्द है, क्या पहचानना है? चार शब्द दिए गए हैं, इसमें से स्त्रीलिंग क्या है? पर्वत, सागर, पृथ्वी, नभ। अब देखिए तो यहां पर ई की मात्रा, मतलब जब भी जो शब्द जो निर्जीव होते हैं उसमें जब मात्राएं देखना, हम मात्राएं ई की आ रही है तो वो स्त्रीलिंग होता है पृथ्वी। अब देखिए यहां पर पर्वत में आ की मात्रा है, सागर में आ की मात्रा है, नभ में भी आ की मात्रा आ रही है। सो पृथ्वी ये क्या है? ई की मात्रा है, इसलिए ये स्त्रीलिंग है। सी इसका विकल्प है। उसके पश्चात नवा प्रश्न है, वाक्य का सही क्रम पहचानिए। यहां पर कुछ वाक्य दिए गए हैं, इसको सही क्रम में लिखना है। पृथ्वी धैर्य रखने का संदेश देती है, धैर्य पृथ्वी रखने का देती संदेश है, पृथ्वी संदेश रखने का धैर्य देती है, संदेश देती धैर्य पृथ्वी रखने का है। तो यहां पर इसका सही विकल्प है पृथ्वी धैर्य रखने का संदेश देती है। ए विकल्प इसका सही है बेटे। आखिरी प्रश्न है, उत्तर में हिमालय पर्वत हैं, रेखांकित शब्द क्या है? अब यहां पर पर्वत, ये पर्वत कौन सा शब्द है? संज्ञा है या सर्वनाम है या विशेषण है या क्रिया है? तो अब यहाँ पर देखिए पर्वत हम लेते हैं तो मैंने इससे पहले बता चुका था कि संज्ञा के पांच भेदों में से व्यक्तिवाचक, जातिवाचक इस तरह से होते हैं। तो यहाँ पर ये पर्वत कौन सा है? संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है, विशेषण है। यानी यहाँ पर पर्वत क्या है? नाम है। तो इसीलिए ये कौन सा नाम है? जातिवाचक में लिया जाता है। सो ये है बेटे संज्ञा, इसका विकल्प है ये। इस तरह आपका प्रश्न पत्र पूर्ण हो चुका है, ठीक तरह से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।